और मुंबई नॉर्थ से BJP सांसद गोपाल शेट्टी का TV 9 पर बड़ा बयान, सरकार का गिरना आज ही तय हो जाएगा, ये बड़ा बयान शेट्टी की तरफ से दिया गया है। उद्धव ठाकरे को इस्तीफा अब दे देना चाहिए। उद्धव से ज्यादा संजय राउत से विधायक नाराज बताए जा रहे हैं। हिंदुत्व के मुद्दे पर शिवसेना के टूटने की बात कही जा रही है।
महाराष्ट्र में इस समय जो सियासी पारा है वो काफी चढ़ चुका है, तेजी से घटनाएं हो रही हैं। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुंबई नॉर्थ से BJP के सांसद गोपाल शेट्टी। शेट्टी साहब, अब मुझे बताइए कि जो टूट हो गई है, असली शिवसेना कौन है?
देखिए, असली शिवसेना एकनाथ शिंदे जी जो बात कर रहे हैं कि बाला साहब ठाकरे की जी की शिवसेना असली शिवसेना है, और पहले दिन से बाला साहब ठाकरे जी ने शिवसेना को जन्म दिया। शिवसेना इतनी बड़ी फली फूली, भारतीय जनता पार्टी के साथ में 25 साल का हमारा नाता रहा, नाता रहा, हिंदुत्व का नाता हमारा आज भी शिवसेना के साथ में कम से कम एक सांसद के नाते गोपाल शेट्टी ये कहना चाहेगा कि हिंदुत्व को हम कभी भी टूटने नहीं देंगे, हिंदुत्व को जोड़ना ये हमारा प्रथम काम है और कर्तव्य है।
तो हिंदुत्व के चलते ही टूटी है शिवसेना, हिंदुत्व के मुद्दे पर टूटी है।
हिंदुत्व के मुद्दे पर टूटी है ना। कल भी एकनाथ शिंदे जी ने स्टेटमेंट दिया है कि हम शिवसेना के साथ में ही रहना चाहते हैं। शर्त उनका ये था कि आप भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करो, देवेंद्र फडणवीस जी मुख्यमंत्री बने और हिंदुत्व बाला साहब के ठा, ठाकरे जी की हिंदुत्व है वो जीवित रहनी चाहिए, ये उनका मुद्दा है।
आपने बड़ी बात कही, आपने कहा कि असली शिवसेना है वो ये है, एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि बाला साहब ठाकरे जी की शिवसेना असली शिवसेना है। मैं शिवसेना कौन सी असली है कौन सी नकली है न कहते हुए बाला साहब ठाकरे जी ने शिवसेना को जन्म दिया। शिवसेना इतनी बड़ी फली फूली, 25 साल भारतीय जनता पार्टी के साथ में उनका संबंध रहा, हमारा उनके साथ में संबंध रहा।
तो उद्धव ठाकरे की जो शिवसेना है वो बाला साहब ठाकरे शिवसेना नहीं है क्या?
नहीं, मैं, मैं बाला साहब ठाकरे जी की शिवसेना है ना, बाला साहब ठाकरे जी की शिवसेना है तो जो एकनाथ शिंदे जी ने कल बात कही कि वो तो शिवसेना में ही रहना चाहते हैं और शिवसेना एक रहे और भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करे।
आपने अभी ये कहा कि वो ये चाहते हैं कि देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बने, जो एकनाथ शिंदे चाहते हैं, और जिस तरह से वो BJP की सरकार वो चाहते हैं। आप सीनियर पॉलिटिशियन हैं BJP की, आपको क्या लगता है आज की स्थिति में देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बन सकते हैं इन सिचुएशन में?
नहीं, ये तो देखिए पार्टी तय करेगी। ये तो अभी शिवसेना के एकनाथ शिंदे जी ने कल उनका मत बताया कि ये, ये उनका मत है, ये होना चाहिए। अब क्या करना क्या नहीं करना ये तो हमारी पार्टी तय करेगी ना। हमारी पार्टी तो ब्रॉडर इंटरेस्ट ऑफ नेशन पहला देखती है कि क्या होना चाहिए करके, और उसके बारे में निर्णय वही करेंगे। उसके बारे में मैं
नहीं, पर इस सरकार के को क्या लगता है आपको, ये जो सरकार चल रही महाविकास आघाड़ी की, इसके बारे में क्या लगता है आपको?
नहीं, ये सरकार का अभी अंतिम चरण पर है, अब ये सरकार का कोई भला होना नहीं है, निश्चित है।
सरकार गिर जाएगी?
ये तो कोई छुपी हुई बात नहीं है ना। इतना लंबा पॉलिटिक्स और इतना सारा गतिविधियां होने के बाद में भी अगर हमको ऐसा लगता होगा तो ये गलत है। ये सरकार अभी इसका अंतिम काउंटडाउन चालू हो गया है।
तो सरकार अगर गिर जाएगी तो सरकार किसकी बनेगी, सवाल तो फिर ये आएगा।
सरकार देखिए लोकशाही पद्धति से सरकार बनेगी, संख्या जिसके साथ में ज़्यादा होगी उनकी सरकार बनेगी।
तो आप ये नहीं कह रहे हैं BJP की सरकार बनेगी, ये आप नहीं कहना चाहेंगे,
पहले से पहले से झगड़ा ही तो ये था। BJP की सरकार तो भारतीय जनता पार्टी के नेता तय करेंगे ना, नेता तय करेंगे ना। अभी तो क्या हो रहा है, ये तो अभी मुंह चालू मुंह हो रहा है ना, अभी क्या ये होना चाहिए करके,
पर यह तय है कि सरकार गिरेगी।
ये सरकार गिरना तय है।
आखिरी सवाल है मेरा कि आपने कहा कि सरकार का गिरना तय है, कितना वक्त लगेगा अगली सरकार को, अ, अ, सत्ता में आने में, अगली सरकार आने में? आपका अनुभव क्या कह रहा है?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि जो कुछ देख रहा हूं मैं, अब वो सिग्नेचर कैंपेन वहाँ पर शुरू हुआ है, दोपहर को राजभवन में आने वाले हैं, तो संख्या का लेटर देंगे शायद, और लेटर देने के बाद में उनका जो भी प्रपोजल होगा मूव करेंगे और राज्यपाल उसके ऊपर निर्णय करेंगे। तो हो सकता है कि दो तीन दिन में सब आज या कल में हो जाना चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ बहुत देर लगने का कोई कारण दिखाई नहीं देता, क्योंकि चालीस लोग उनके साथ में हैं और सिग्नेचर का लेटर आ जाने के बाद में राज्यपाल को मिलने के बाद में बहुत समय लगेगा ऐसा मुझे लगता नहीं।
मतलब आज कल में सरकार गिर जानी चाहिए।
सरकार तो गिर आज ही तय हो जाएगा।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।